नमस्कार दोस्तों, मैं साधना फिर से हाजिर हूँ आप सबके सामने। आप सबको बेहद बेहद पसंद आने वाले ड्रिंक को लेकर के। ठंडी, गर्मी, सर्दी, बारिश कोई भी मौसम हो, इसे सबको बहुत पसंद आता है। तो चलिए हम इसे घर पर बनाएंगे और इसे कैसे बनाते हैं तो वीडियो शुरू करते हैं। तो हम आज आप सबके लिए लेकर आए हैं falooda. मेरा falooda थोड़ा अलग है। तो इस falooda को बनाने के लिए मैंने एक लीटर दूध गैस पर गर्म होने के लिए रख दिया है। तो इसको हम अच्छे से इस तरह चम्मच से चलाते हुए उबालेंगे। इसमें हमें मलाई नहीं पड़ने देना है, तो इसलिए इसे हम ऐसे ही गैस पर रख कर छोड़ेंगे नहीं। इसे लगातार हम चम्मच की सहायता से इस तरह से चलाते रहेंगे ताकि इस पे क्या मलाई नहीं जमनी चाहिए। तो हमें इसमें मलाई नहीं जमने देना है, इस बात का हमें अच्छे से ध्यान रखना है। और इसे चम्मच ही से हमें बार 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 इसे हमें चलाते रहना है। तो इसे आप देख सकते हैं, इसे हम उबाल आने तक खूब अच्छे से पकाएंगे, खूब गाढ़ा होने तक पकाएंगे। तो ये हमारा दूध अच्छे से उबल रहा है। आप देख सकते हैं दूध में अच्छा बॉईल आ चुका है। तो दूध को हम ऐसे उबलने देंगे और बीच-बीच में इसे हम अच्छे से चम्मच की सहायता से चलाते रहेंगे। हमें इस पर मलाई नहीं पड़ने देना है। तो जब तक दूध उबल रहा है चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की ओर। तो हमने एक बाउल ले लिया है, एक छोटा सा कटोरी ले लिया है। इसमें हम डालेंगे चार से पाँच बड़े चम्मच कॉर्नफ्लोर। कॉर्नफ्लोर आप सबको आसानी से मिल जाएगा मार्केट में और ये सब वैसे तो सबके घर पे रहता ही है। तो ये मैंने चार चम्मच कॉर्नफ्लोर ले लिया है और इसमें हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसे अच्छा सा इसका घोल बनाएंगे। बहुत पतला नहीं, थोड़ा आप देख सकते हैं, थोड़ा-थोड़ा पानी हम इसमें ऐड करेंगे। तो इसे हम अच्छे से पहले मिक्स करते जाएंगे और हमें लगेगा कि पानी की ज़रूरत है तभी हम थोड़ा-थोड़ा इसमें पानी ऐड करेंगे। तो बस इतना ही। और आप देख सकते हैं मैं आपको दिखा रही हूँ चम्मच से उठाकर, इस तरह से। बहुत पतला नहीं है ये, हल्का गाढ़ा सा है। इस तरह का हमें पेस्ट बनाना है और इसे अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। और इसके बाद हम एक पैन रखेंगे गैस पर और इसे हम उसमें डालकर एकदम मत स्लो आंच पर इसे हम लगातार चलाते हुए इस तरह से मिक्स करते हुए इसे हम पका लेंगे। आप देखेंगे धीरे-धीरे ये एकदम से गाढ़ा सा हलवा जैसे हो जाएगा। तो आप देख रहे हैं ये धीरे-धीरे गाढ़ा हो रहा है।
और फ्लेम को हम एकदम स्लो ही रखेंगे, नहीं तो ये जल्दी से नीचे से जलने लगेगा। और इसे हम रुकेंगे नहीं, लगातार इस तरह से मिक्स करते रहेंगे। तो आप देख सकते हैं कितना सारा पानी डाला था इसमें, लेकिन पानी सब कुछ एकदम से सोख कर लिया है कॉर्नफ्लोर ने। तो इसे हम अच्छे से इस तरह से मिक्स करते रहेंगे। ये जब बिल्कुल पक जाएगा, बिल्कुल अच्छे मतलब अच्छा पक जाएगा जब ये, तो ये एकदम ट्रांसपेरेंट की तरह दिखने लगेगा। वो falooda मार्केट में मिलता है, उसमें जो sevai होती है, तो हम ये बिल्कुल वही sevai बनाने की प्रोसेस कर रहे हैं। तो इसे हम अभी और पकाएंगे। इसको हम चारों तरफ अच्छे से फैला देंगे ताकि ये हर तरफ से मतलब जो भी है अच्छे से पक जाए। तो आप देख सकते हैं ये एकदम से ट्रांसपेरेंट जैसा दिखने लगा है, एकदम पतला देख सकते हैं आप। ये अब जो है कि पक चुका है। तो भी इसे थोड़ा देर हम इसे और मिक्स करते रहेंगे इसी तरह से। बिल्कुल इस तरह से हम इसको अच्छे से चारों तरफ फैलाते हुए और अच्छे से पका लेंगे। और फ्लेम को याद रहे एकदम स्लो रखना है, ज़रा भी फास्ट नहीं करना है। और इसे हमें कंटिन्यू लगातार चलाते रहना है। तो आप देख सकते हैं ये हमारा रेडी हो चुका है। हमें बिल्कुल इस तरह से ही इसे पकाना है। मैं आपको कैमरे में आगे से करके दिखा रही हूँ। देख सकते हैं आप एकदम ट्रांसपेरेंट टाइप का ये हो चुका है। तो इसे हम ठंडा होने देंगे और चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस पे। तो उसी बाउल में मैंने ले लिया है सिर्फ दो चम्मच कॉर्नफ्लोर। तो इसको हम एकदम पतला पानी डालकर एकदम पतला सा घोल बनाएंगे। तो आप देख सकते हैं मैंने इसमें कितना पानी ऐड किया। दो चम्मच में हम इसमें आधा गिलास जितना पानी पूरा डाल दिया। एकदम पतला, एकदम पतला घोल है ये। हमने पहले जो बनाया था वो बहुत गाढ़ा था, पर ये एकदम पतला सा घोल है। तो ये दूध हमारा अच्छा उबल रहा है, तो फ्लेम को एकदम स्लो कर देंगे या बंद कर देंगे। इसके बाद हमने जो पतला पानी कॉर्नफ्लोर का घोल बनाया है वो इसे हम इसमें थोड़ा-थोड़ा ऐड करते जाएंगे। और याद रहे इसे हमें लगातार चला इसको मिक्स करते रहना है, नहीं तो कॉर्नफ्लोर एक जगह पे जाकर जम जाएगा और जगह-जगह गट्ठे-गट्ठे हो जाएंगे और दूध में हमारा ये अच्छे से मिल नहीं पाएगा। तो फ्लेम को या स्लो करो या फिर बंद कर देंगे और इसे लगातार मिक्स करते रहेंगे।
तो इसे हम अच्छे से मिक्स करते रहेंगे। तो इससे क्या होगा, दूध हमारा गाढ़ा हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं दूध कितना पतला था और अब देखिए स्पून पे, चम्मच पे तो किस तरह से ये चम्मच पे लग रहा है। तो हमें इतना ही गाढ़ा करना है और फ्लेम को थोड़ा स्लो कर देंगे और इसमें हम इस टाइम पे डालेंगे शक्कर। तो एक लीटर दूध में मैंने इसमें सौ ग्राम शक्कर डाला है। आपको कम ज़्यादा मीठा जैसा आपको पसंद हो आप अपन अपने अनुसार ले सकते हो। तो इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसके साथ ही इसमें हम कुछ ड्राई फ्रूट है जिससे मैंने कद्दूकस कर लिया है। ये बादाम और काजू और कुछ साबु मतलब कुछ टुकड़े भी हैं और बाकी मैंने ग्रेट कर लिया है। इसे भी हम इसमें डालकर अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो इसे भी हमने इसमें डालकर अच्छे से मिक्स कर दिया है। आप देख सकते हैं एकदम गाढ़ा हो चुका है और फ्लेम को अब हम बंद कर देंगे और इसे हम अलग बर्तन में निकाल कर ठंडा कर लेंगे। तो इसे मैंने अलग बर्तन में निकाल लिया है। तो इसे हम अपने चम्मच से मिक्स करते हुए पंखे के नीचे रखकर अच्छे से ठंडा करेंगे। उसके बाद हम इसे फ्रीज़र में रख देंगे। इसमें मलाई ना पड़ने पाए, इस बात का हमें खास ध्यान रखना है। तो चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस पे। तो हमने जो कॉर्नफ्लोर का हलवा तैयार किया था, अब उससे हम बनाएंगे सेवई। तो उसके लिए आपके पास होगी ये सेवई बनाने की ऐसी मशीन। तो हम इस, इसके अंदर वो जो हलवा है वो डाल देंगे और इसे बंद कर देंगे। और हम साथ ही लेंगे एक बड़ा बाउल और उसमें हम डालेंगे एकदम चिल वाटर। आपके पास Ice Cubep है तो वो भी इसमें डाल लेंगे और एकदम ठंडा पानी हम लेंगे। तो मैंने ये ठंडा पानी ले लिया है और इसको हम इस तरह से इसमें घुमाएंगे तो हमारी जो कॉर्नफ्लोर है वो सेवई बनकर नीचे आएगा। तो आप देख सकते हो हमारी सेवई एकदम ट्रांसपेरेंट निकल रही है ना, एकदम से जैसे हम बाहर falooda खाते हैं उनके पास जो सेवई रहती है बिल्कुल यही प्रोसेस वो भी करते हैं। तो हमारी सेवई भी बनकर रेडी हो चुकी है। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी लग रही है, कितनी अच्छी बनी हुई है, एकदम रेडीमेड जैसी, मार्केट जैसी। तो इसे हम अच्छे से निकाल लेंगे, आसानी से खींचेंगे और पानी एकदम ठंडा होना चाहिए, ये चीज़ का हमें खास ध्यान रखना है। तो इसे अब हम अलग कटोरी में निकाल लेंगे, अलग बर्तन में हम इसे निकाल लेंगे।
तो आप देख सकते हैं मैंने इसे अलग कटोरी में निकाल लिया हुआ है। तो हमारा falooda बन चुका है। अब हम चलते हैं इसे सर्व करने के लिए। तो अब हमने ये तीन ग्लास ले लिया हुआ है कांच का। आपके पास जो भी हो, कोई मतलब स्टील की, कांच की, आप कोई भी ग्लास ले सकते हो। तो इसमें हम सबसे पहले डालेंगे Sabja, तकमरिया भी जिसे बोलते हैं। तो इसमें मैंने ये Sabja डाल दिया है एक एक चम्मच। बनाने के आधा घंटा पहले आप इसे कटोरी में पानी डालकर भिगा देंगे तो बिल्कुल ये इस तरह से हो जाएगा। तो साथ ही हमने जो sevai बनाई है वो हम डाल देंगे। तो हमने इसमें sevai भी डाल दी है। और मैंने आपसे कहा था कि मेरा falooda थोड़ा अलग है, तो फालूदे में आइसक्रीम डालते हैं, लेकिन मैं इसमें डाल रही हूँ मैंगो Jelly. आप एक बार ज़रूर ट्राई करना मैंगो Jelly falooda, आपको बहुत अच्छी लगेगी, बहुत टेस्टी लगती है और ये फटाफट से बनकर तैयार भी हो जाती है। अगर आपके घर में आइसक्रीम नहीं है तो अगर आपका falooda खाने का मन है तो आप जल्दी से ऐसा falooda घर पर भी बना सकते हो। तो ये Jelly हमने डाल दिया। तो उसके बाद हमने जो दूध उबाल कर रखा था इसे भी हम इसमें ऐड कर देंगे और इसके साथ ही हम इसके ऊपर डालेंगे कुछ बारीक कटे हुए ड्राई फ्रूट्स। तो मैंने badam कट करके रखा था वो मैंने इस पर डाल दिया। तो हमारा falooda बनकर रेडी है, आप देख सकते हैं। आप घर पर भी ट्राई करना, आप बनाना खाना आपको बहुत अच्छा लगेगा, बिल्कुल बाहर जैसा हम बाहर रेडीमेड खाते हैं बिल्कुल उस तरह से लगेगा आपको। यकीन मानिए बहुत ही टेस्टी लगता है। हमारे घर में हमारे बच्चों को बहुत पसंद आया। तो हमारी वीडियो आपको अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना और मुझे कमेंट करके आप ज़रूर बताना आपने ट्राई किया आपको कैसा लगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक सब्सक्राइब करना। Bye bye.